भवान श्री हरी जी की आर्थी का दूसरा भाग भारतिये सितार लेस्ट बारा तो पिशले ज्यारा भाग में मैंने आपको आर्थी की सिताई के बारे में बताया उसकी सर्गुन के बारे में अब अद्रे के बारे में थोड़ा विचार करें तो साइक इस्तरा सी ओम जै जग दीश हरे तम जै जग दीश हरे भक्त जनों के शंकर्ट दास जनों के शंकर्ट चण में दूर करें ओम जै जग दीश हरे अज़ करें अब आगे अंत्रे की बूर है मात पिता तुम मेरे शरन कहूं मैं किस की स्वामी शरन कहूं मैं किस की तुम बिन और न दूजा हरी बिन और न दूजा हात करूं मैं किस की तुम बिन जय जब जीश हरी रेशा नी रेशा नी रेशा मात पिता तुम मेरे मात पिता तुम मेरे शरन कहूं मेरे शरन कहूं मैं किस की पाधा पामागा गारे सारे मात उती डेशा atención जरन कहम में किस की जरन कहम में मा तपिता तुम मेरी चाना स्वामी मुझे रिखवाना तुम मुझे रिखा तुम मैं। स्वामी मुझे प्रखुविन और ना दुजा रिखा डिखा मौना बिखार ए आसकरू मैं इसकी ओम जय जगदीश हरे तो ये है अंत्रे के भाग आगे जो भी आर्टी के शब्द है अंत्रे में तो अंत्रा तो उस्षितार में वैसे ही चलेगा बाकि उसके भाग जो है वो बदलेगा अंत्रा तो इसमें अब ये तो आप मीड से कर्यंतन से सजा सकते हैं मीड का मतलब है कि तेखिए आप ओम जै जग दी शहरे इसी कुछ तो आप मीड में सजाएगी तो बिना आस से क्टे हुए जो सुर बगा जाता है उसे मीड क्याते हैं जैसे देखिए अब नी से सा की मीड जो आगे बाला सुर है हम इसको खैच के वो सुर बिना पर्दे को शुए हुए बजाते हैं तो यही सुर है पर्दे पर तो इस तरह एक अकार बिना सुर के टूटे हुए तो उसके बीच में जो गैप है वो उसकी आस तूटी नहीं हुए अब ऐसी यह गागी मीड होगी नी से गागा अईसी मीड का अभ्यास काफी सुर की समझ हो तो अभ्यास हो तो मीड का अभ्यास होता है तो ऐसे केई टेक्नीश हैं जिसका धीरे धीरे अभ्यास करने पर इसमें हम किसी गाने या गीत को या भजन को आपकी सजा सकते हैं कि बड़ जिएन सकते हैं कि अंद के लेगी जस्थ सस्यक्ते हैं कि ले ःग्यास काफी पर छो आभ्यास का अभ्यास होता है कि एना कखी लेग्साल tavalla है पुल झाल कर दो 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 कर तो इस तरह अच्छा र्याज हो जाने पर आप इसकी लेवी बढ़ा सकते हैं तो इसकी लेवी बढ़ा सकते हैं तो इसकी लेवी बढ़ा सकते हैं तो इसकी लेवी बढ़ा सकते हैं कर दो कर दो